नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपका ही अपने चैनल VISHNU_ATP में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर एक बहुत इंटरेस्टिंग और स्टोरी में आपको बहुत सारे नए वर्ड्स, हमेशा की तरह ग्रामर हम यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। टेंसेस, वर्ब्स के फॉर्म, पॉजिटिव वर्ब्स, इंट्रोडक्टिव वर्ड्स और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमेशा आपके काम आने वाली है, सब चीज़ हम डिटेल में सीखेंगे। आज की स्टोरी का टाइटल है, शीर्षक है The Dead Body Became a Proof. The dead body यानी जिस, सॉरी, यानी जिसे हम मरा हुआ शरीर, क्या हो, शव है ना, या फिर लाश कहते हैं। Dead Body बिकेम हो गया, बन गया, तो बिकेम का यूज अ प्रूफ, एक सबूत, तो शव सबूत बन गया या फिर लाश एक सबूत बन गया। चलिए देखते हैं भाई कैसे सबूत बन गया, लाश किसकी लाश थी, क्या थी, स्टोरी में आपको पता चलेगा। स्टोरी तो इंटरेस्टिंग है ही, लेकिन इसके अंदर जो आपको नए नए वर्ड्स मिलने वाले हैं वो बहुत ही आपके लिए यूजफुल होंगे, ग्रामर भी सीखने वाले हैं। लॉन्ग अगो, बहुत समय पहले, तो बहुत पहले, अब टाइम नहीं लिखा, नहीं लिखा हुआ है तो बहुत पहले ऐसे बोलेंगे। ये पे ऐसे रहता है ना, लॉन्ग टाइम अगो, तो बहुत समय पहले ऐसे बोलते हैं। बहुत पहले there was a big city name Harshpur, एक बड़ा शहर था, नेम नामक हर्षपुर, तो हर्षपुर नाम का एक बड़ा शहर था। ये देयर सब्जेक्ट के रूप में यूज करते हैं, इंट्रोडक्टिव वर्ड कहते हैं। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। A trader named Sagar Sher lived there, एक व्यापारी, नेम यानी नामक, सागर शेर नामक एक व्यापारी वहां रहता था। तो लिव का लिव्ड हो गया, पास्ट सिंपल टेंस, वर्ब का second form. He often travel to other countries, वह अक्सर, ऑफन एंड अक्सर, ट्रेवल यात्रा करता था, टू अदर कंट्रीज अन्य देशों का, बाय शिप, शिप के द्वारा यानी जहाज के द्वारा, in connection with his business, connection यानी कि, कनेक्शन यानी क्या होता है, हम बोलते हैं ना कि जुड़ाव, उसे हम कनेक्शन कहते हैं। और कनेक्शन है संपर्क स्थापित करना, संबंध बनाना, बहुत सारा मतलब होता है। तो अपने व्यापार, है ना, जहाज से अपने क्या करता था, बिजनेस का कनेक्शन करता था, यानी कि संबंध स्थापित करता था एक देश से दूसरे देश यात्रा करने के कारण। Another person named Somdatt, another person यानी अन्य व्यक्ति, नेम नामक सोमदत्त, सोमदत्त नाम का अन्य व्यक्ति, असिस्टेड हिम, उसकी क्या करता था, सहायता करता, असिस्टेड, असिस्टेंट माना सहायक, सहायक असिस्टेड है ना, सहायता करता था him in running the business, running यानी चलाने में, दौड़ाने में, द बिजनेस व्यापार को चलाने में उसकी मदद करता था Somdatt. Once Somdatt came to know, एक बार सोमदत्त को, केम टू नो यानी होता है पता चला, हम बोलते हैं केम टू नो, सोमदत्त को पता चला दैट कि there was a scarcity, there was, was यानी था, अ स्कैरसिटी इसका मतलब क्या होता है, कमी, कमी हो जाना, उसे हम स्कैरेसिटी कहते हैं। अभाव हो गया था। Of food grains, food grains है ना अनाज, अनाज का अभाव हो गया था। इन द आइलैंड, इसे आइलैंड पढ़ेंगे, आइसलैंड नहीं पढ़ेंगे, आइलैंड यानी द्वीप होता है, ठीक है। बहुत से लोग आई एस लिखा था, आइसलैंड नहीं, आइलैंड होता है। ऑफ स्वर्णद्वीप, तो स्वर्णद्वीप का जो आइलैंड था वहां पे अनाज की बहुत ज्यादा कमी हो गई थी, अभाव हो गया था। He took it as a good opportunity, he took उसने लिया, टेक का second form took, past simple tense है तो वर्ब का सेकंड फॉर्म भी लेंगे सब्जेक्ट के बाद। इट यानी इसे, एज यानी के रूप में, अ गुड अपॉर्चुनिटी एक अच्छा मौका के रूप में उसने इसे लिया। अपॉर्चुनिटी यानी क्या होता है मौका। To earn a huge profit, कमाने के लिए, ह्यूज प्रॉफिट यानी बहुत बड़ा फायदा, ह्यूज प्रॉफिट बहुत लाभ, बहुत फायदा। बोला भाई ये तो बहुत अच्छा मौका, बहुत ज्यादा लाभ कमाने का, फायदा कमाने का। He went to his master and said, वह गया, तो गो वेंट गॉन, तो हम वेंट का यूज करेंगे सेकंड फॉर्म। किसी के पास जाते हैं, जंगल जा रहे हो, घर जा रहे हो, किसी के पास जा रहे हो, तो टू का यूज करते हैं प्रेपोजिशन। हिज मास्टर अपने मालिक के पास गया और कहा, देयर इज, देयर इज, अब यहां पर भी देखिए देयर यानी वहां ऐसे यूज होता है, लेकिन इज सब्जेक्ट का, सॉरी हेल्पिंग वर्ब का यूज किया गया है, तो ये भी इंट्रोडक्टिव वर्ड है। देयर का यहाँ पे कोई मीनिंग नहीं निकालेंगे, सब्जेक्ट के रूप में यूज किया गया है। फेमिन, फेमिन यानी भी होता है अकाल पड़ जाना, अकाल को फेमिन बोलते हैं। इन द आइलैंड यानी कि द्वीप में अकाल है, ऑफ स्वर्णद्वीप यानी स्वर्णद्वीप के द्वीप में अकाल है। The people there have enough money, the people यानी लोग, देयर यानी वहां, है ना, अब यहाँ पे वहां मतलब होगा, हैव यानी है, इनफ मनी तो वहां के लोगों के पास क्या है, पर्याप्त मात्रा में पैसे, काफी पैसे हैं। But no grain to eat, लेकिन अनाज नहीं है खाने के लिए। पैसे तो बहुत है लेकिन खाने के लिए अनाज नहीं है, पैसा को तो थोड़ी खाने वाला है। I think it is good time to make good profit by selling the grain at high price. आज किसी ने मुझे कमेंट किया था कि सर आप सीधा पढ़िए और translation करते जाइए, तो ऐसी वीडियो भी लाऊंगा, बट ऐसे में क्या होता है कि पढ़े ट्रांसलेट कर दिए, लेकिन आपको समझ ही नहीं आएगा कि भाई यहाँ पे वर्ब का कौन सा फॉर्म का यूज़ किया जा रहा है, कौन सा टेंस है, पॉजिटिव वर्ब्स क्या होते हैं, प्रेपोजिशन क्या है, हेल्पिंग वर्ब कौन सा है, तो ये सब नहीं जानोगे, मतलब आपको पता होगा इसलिए आपने कमेंट किया होगा, क्योंकि आपको आता होगा इसलिए आपको बस स्टोरी से मतलब है। लेकिन यहाँ पे बहुत से लोग ऐसे हैं जो इंग्लिश सीखने आते हैं, तो उन्हें एक एक चीज़ थोड़ा सिखाना जरूरी है। लेकिन आप जो बोले वैसे वीडियो भी लाऊंगा आपके लिए भी। आई थिंक है ना, मुझे लगता है, मैं सोचता हूँ, मुझे लगता है, थिंक यानी सोचना लगना। इट इज गुड टाइम, ये अच्छा समय है, टू मेक यानी बनाने का, गुड प्रॉफिट अच्छा फायदा है ना, बाय सेलिंग बेच के, बेचने के द्वारा या बेचकर, द ग्रेन्स अनाजों को, एट हाई प्राइस उच्च कीमत पर, ऊंची कीमत पर अनाज को बेचकर, है ना, ऊंचा अच्छा फायदा कमाने का समय है। द सजेशन, सजेशन यानी क्या होता है, जो सलाह होता है, ऑफ सोमदत्त, सोमदत्त की सलाह, वॉज लाइक्ड पसंद किया गया, बाय यानी द्वारा, हिज मास्टर उसके मालिक के द्वारा उसका जो सजेशन था, सलाह था वो है ना, उसे क्या किया गया, पसंद किया गया सागर शेर के द्वारा। ही इमीडिएटली, और उसने तुरंत, इमीडिएटली तुरंत, अग्रीड विथ हिम उसके साथ क्या, अग्रीड राजी हो गया, जो उसने कहा उससे राजी हो गया। ही गॉट द शिप, उसने got the ship loaded with grains, got यानी होता है प्राप्त करना, उसने जहाज प्राप्त की, लोडेड यानी लदा हुआ, विथ ग्रेन्स अनाज से भरा हुआ, and started for the journey, और स्टार्टेड शुरू किया, स्टार्ट का स्टार्टेड फॉर द जर्नी यात्रा, टू स्वर्णद्वीप विथ सोमदत्त, सोमदत्त के साथ यात्रा उसने शुरू की। वही प्रॉफिट कमाने की अब फायदा होने वाला है। अब क्या उसका देखिए, व्हेन दे हैड ट्रेवल्ड, जब दे हैड ट्रेवल्ड, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दे यानी वे होता है, हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, सेकंड थर्ड दोनों यही होता है, ट्रेवल यानी यात्रा करना, लेकिन हैड ट्रेवल तो यात्रा किया था, दिया था, लिया था, चुका था, चुकी थी, ऐसे हम यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस। तो जब उन्होंने यात्रा किया क्वाइट अ डिस्टेंस, है ना, यात्रा किया था क्वाइट अ डिस्टेंस यानी कुछ ही दूरी, क्वाइट यानी होता है थोड़ा सा जगह, तो क्वाइट का यूज करते हो, चुप होना क्वाइट होता है, ये भी क्वाइट होता है, ठीक है। क्वाइट डिस्टेंस यानी थोड़ा सा ही, काफी है ना, थोड़ी सी दूरी। A storm broke out in the sea, storm, storm यानी क्या होता है, आंधी तूफान, है ना, broke out in the sea यानी क्या हुआ, समुद्र में तूफान आ गया। In the high waves, इन यानी में, हाई वेव्स यानी तो ऊंची लहरों में, ऑफ द स्टॉर्म, है ना, स्टॉर्म, स्टॉर्म बताया आपको, आंधी की ऊंची लहरों में। The ship were thrown here and there, the ships यानी जहाज, वर क्या हो गए थे, थ्रोन, थ्रोन यानी होता है पटका जाना, फेंका जाना, हियर एंड देयर यहाँ वहां जहाज फेंका जा रहा था, यानी कि वही जो बोलते हैं ना थपेड़े खाना, तो इधर उधर आंधी तूफान में वो क्या होता है, जहाज के इधर होता था, कभी तो हियर एंड देयर इधर उधर। Sagar Sher was separated from the ship, है ना, शिप्स लिखा हुआ है, तो सागर शेर क्या हो गया था, वॉज था, सेपरेटेड, सेपरेट यानी होता है अलग हो जाना, तो अलग हो गया था फ्रॉम द शिप्स, जहाजों से अलग हो गया था। He was a good swimmer, वो एक क्या था, अच्छा तैराक था, स्विमर तैरने वाला। वाइल स्विमिंग, तैरने के दौरान, तो वाइल यानी के दौरान, जब, जबकि बहुत सारा मतलब होता है। ही सॉ, उसने देखा, सम कोकोनट ट्रीज, कुछ नारियल के वृक्षों को, इन एन आइलैंड, इन यानी में एन आइलैंड एक द्वीप में, तो ये आपको बता चुका हूं। आई को मत देखिए, हिंदी का आ देखिए, आ आइलैंड, आ आ ई ई उ उ ए, ए, ऐसे हिंदी का स्वर को देखिए तब आप एन लगाइए, है ना, और इंग्लिश में मत जाइए, U A E I O U उसमें मत जाइए, वो गलत हो जाएगा, उसके बारे में मैं बता चुका हूँ, हम देख लेंगे। ही स्टार्टेड टू स्विम, उसने शुरू किया, टू स्विम यानी तैरना, टुवर्ड्स द आइलैंड, द्वीप की ओर। टूवर्ड्स का मतलब होता है की ओर, है, टूवर्ड्स द जंगल, जंगल की ओर, टूवर्ड्स मी मेरी ओर, टूवर्ड्स यू तुम्हारी ओर, किसी की ओर को टूवर्ड्स कहते हैं। Though he was badly tired, दो यानी होता है हालांकि, इसे दो कहते हैं, ठीक है। बहुत सारे थॉट वॉट ऐसे पढ़ लेते हैं धोखे से, दो लिखा, दो यानी हालांकि ही वॉज बैडली टायर्ड, वो बुरी तरीके से थक गया था, येट फिर भी ही कंटिन्यूड टू स्विम, वो कंटिन्यू जारी रखा, टू स्विम तैरना जारी रखा, टू सेव हिज लाइफ अपना जान बचाने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए तैरना जारी रखा। सडनली अचानक से, ही सॉ उसने देखा, अ Dead Body एक लाश को, नियर बाय यानी पास में, फ्लोटिंग तैरते हुए। फ्लोटिंग और स्विमिंग में क्या अंतर है? स्विमिंग यानी भी तैरना होता है, फ्लोटिंग यानी भी तैरना होता है। स्विम यानी होता है जब आप तैरते हुए मोशन में यहाँ से वहाँ जा रहे हो, स्विमिंग कहते हैं। फ्लोटिंग यानी एक ही जगह ऐसे कोई चीज़ तैर रहा है, जैसे हमने मान लीजिए कागज़ को रख दिया, प्लास्टिक के डिब्बे को रख दिया, और वो तो तैरेगा नहीं भाई, वो तो निर्जीव है। तो मान लीजिए नदी वदी नहीं है, मान लीजिए ऐसे सामान्य पानी है, तो वहाँ मान लीजिए एक ही जगह तैर रहा है ऐसे, उसे फ्लोटिंग कहेंगे। और यदि वो तैरते तैरते आगे जा रहा है तो वो स्विमिंग हो गया। अब ये तो स्विम करेंगे नहीं सामान जो है या लाश, तो समु-, ऑन द सी समुद्र पर तैर रहा था। एज क्योंकि, एज इफ, एज इफ यानी एज इफ यानी तो मानो, एज इफ यानी मानो, समवन ड्राउनिंग, ड्राउनिंग यानी होता है डूब रहा हो, है ना, कोई डूब रहा हो। कैचिंग अ स्ट्रॉ, कैचिंग यानी होता है पकड़ना, स्ट्रॉ यानी होती है एक, हम बोलते हैं ना तिनका, है ना, टू सेव हिज लाइफ, अपनी जान बचाने के लिए। एक्चुअल में क्या है, आपने सुना होगा ऐसे मुहावरा सुनते हैं ना कि, आ, तिन क्या होता है, जा डूबने, डूबने वाले के लिए तिनका ही काफी होता है, शायद ऐसे कुछ है, है ना। मानो डूबने वाले के लिए तिनका ही काफी होता है, जान बचाने के समय तिनका भी है आपके पास, वो भी काफी है भाई अपने आप को प्रोस-, मतलब तो दिलासा देने के लिए, चलो भाई कुछ तो है, मेरी जान बच सकती है, तो वही डूबने वाले तिनका ही काफी, वही लिखा हुआ है। तो उसने बोला कि चलो भाई ये तिनका ही काफी है, तो उसके लिए लाश ही काफी था। He swam to the dead body and sat on it, वह स्वैम तैरा, ये क्या चीज है, स्विम का सेकंड फॉर्म स्वैम, वह तैरा। यदि यहीं पे ही स्विम्स हो जाता, एस भी लगता, प्रेजेंट सिंपल टेंस ता है ती है, वह तैरता है ऐसे आता। टू द Dead Body, तो मरे हुए शरीर पर यानी कि लाश पर, एंड सेट ऑन इट, और उस पर बैठा, सिट का सेट हो गया, ऑन इट उस पर बैठ गया। Sagar Sen reached the sea shore, तो सागर सेन रीच्ड पहुंचा, रीच का रीच्ड हो गया सेकंड फॉर्म, सी शोर यानी होता है समुद्र के किनारा। With the help of the dead body, लाश की मदद के द्वारा।
He took rest for some time there, और उसने लिया, रेस्ट टुक रेस्ट होता है आराम किया, फॉर सम टाइम यानी कुछ समय के लिए, देयर यानी वहां, वहां कुछ समय के लिए उसने आराम किया। देन ही गॉट अप, तब वह खड़ा हुआ, गेट अप का गॉट अप होता है, and dusted his cloth, dusted यानी क्या होता है, झड़ाना, धूल झड़ाने को डस्टेड बोलते हैं। हिज क्लॉथ्स, अपने कपड़ों से कपड़ों को झड़ाया। अ गोल्डन नेकलेस, एक सोने का हार, फेल, फेल यानी गिरा, है ना, गिरा, फॉल का सेकंड फॉर्म फेल होता है, गिरा, कहाँ गिरा, ऑन द ग्राउंड लिखा हुआ है, आप लोगों को दिख रहा होगा, हाँ, ऑन द ग्राउंड यानी जमीन पर, ऑन यानी तो पर, जमीन पर एक नेकलेस गिरा, हार गिरा। ही वॉज सरप्राइज, वह हैरान था, टू सी देखकर, इट यानी इसे देखकर हैरान था। Being a veteran he knew that the value of the necklace was worth, यहां तक के ट्रांसलेट करते हो कि बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। वेटरन ये भी नया शब्द है, वेटरन का मतलब क्या होता है, आ, शायद मैंने इतनी स्टोरी बताया उसमें शायद ही कभी यूज हो, मुझे ऐसे आया, वेटरन का मतलब अनुभवी, जिसे अनुभव हो, जो कुशल हो, दक्ष हो, उसे वेटरन कहते हैं। पुराने सिपाही को वेटरन कहते हैं। लेकिन यहाँ पे तो बीइंग यानी होने के कारण, वेटरन अनुभवी होने के कारण, ही न्यू वह जानता था, नो का से न्यू, दैट की the value of the necklace, है ना, उस हार की कीमत वो जानता था। भाई वो व्यापारी था ना, तो पता था लगभग कितने का होगा। Necklace was worth several lakhs, यानी सेवरल यानी होता है कई, कई लाख के बराबर, कई लाख, तो वर्थ यानी होता है लायक, है ना, ऐसे कई लाख के बराबर, वो कई लाख के लायक ये क्या है, उसकी कीमत, वर्थ यानी होती है कीमत, कई लाख की कीमत के बराबर है, वो समझ गया नेकलेस को देख के। ही थॉट दैट, उसने सोचा कि, थिंक का थॉट हो गया, लकीली भाग्य से, हिज लॉस उसका जो नुकसान, वॉज कंपनसेटेड, है ना, आपने देखा ना कंपनसेटेड पढ़ा होगा आपको, इसका मतलब क्या होता है, आ, क्या बोलना चाहिए हिंदी में इसको, जैसे मतलब मुआवजा वगैरह जो बोलते हैं ना हम लोग, भरपाई, है ना, उसे हम कंपनसेटेड कहते हैं। तो उसका जो नुकसान का भरपाई क्या हो गया था, हो गया था। एंड ही कुड रीस्टार्ट, वो सकता था, कुड यानी सकता, रीस्टार्ट वो शुरू कर सकता था, हिज बिजनेस अपना व्यापार, विद द हेल्प ऑफ यानी सहायता से, दैट नेकलेस उस, उस हार की सहायता से वो अपना व्यापार फिर से स्टार्ट कर शुरू कर सकता। दस, दस यानी इस प्रकार, he would be able to establish his business again, he would be able, वो क्या होगा, सक्षम हो जाएगा, स्टैब्लिश यानी क्या होता है, स्थापित करना, हिज बिजनेस अगेन अपने व्यापार को फिर से पुनर्स्थापित कर, करना, है ना, या फिर फिर से हम बोलते हैं ना स्टैब्लिश करना, जमाना, धंधा जमाना, वो होता है मतलब स्थापित करना, कर पाएगा। उसे लगा अरे वाह इसकी कीमत अच्छी है। Then he began to think, तब उसने बिगेन शुरू किया, यानी वह भी होता है उसने के लिए यूज करते हैं, सोचना शुरू किया। How to necklace came to him, how यानी कैसे, the necklace came to him, उसके पास नेकलेस कैसे आया उसे पता नहीं चला कहाँ से हार आ गया। ही थॉट दैट, उसने सोचा कि I must have been with the Dead Body, I must है ना कि सॉरी इट मस्ट है ना, इट मस्ट हैव बीन, तो ये क्या होना चाहिए, हैव बीन। तो हम हैव बीन का यूज यहाँ पे कैसे किए हैं, तो रहा होगा, ऐसे हैव बीन का यूज करते हैं, ठीक है। तो ये क्या, ये शायद क्या रहा होगा, रहा होगा विद द Dead Body, शव के साथ शायद ये रहा होगा। मस्ट का यूज जरूर के लिए यूज करते हैं, जरूर ये लाश के साथ रहा होगा। विच गॉट, विच जिसे गॉट यानी प्राप्त किया है ना, entangled to his clothes, entangled यानी क्या होता है, उलझा हुआ, ठीक है, हिज क्लॉथ, तो उसके कपड़ों में ये उलझा रहा होगा। He put it in his pocket, उसने रखा, पुट यानी रखना, तो पुट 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 तीनों फॉर्म पुट ही होता है। In his pocket, cut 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 तीनों में कट कट होता है। अपने पॉकेट में रखा, जेब में रखा, as a gift of God, भगवान का उपहार समझ के, एज यानी होता है के रूप में, जैसे, बहुत सारा मतलब होता है, क्योंकि बहुत सारा अलग अलग यूज करते हैं। देन तब Sagar Sen, Sagar Sen went to the nearby city through a narrow road, गया, कहाँ गया, प्रीपोजिशन टू का यूज किया गया, नियर बाई पास के शहर में, थ्रू यानी में से, नैरो रोड यानी सकरे सड़क से होकर गया, नैरो यानी सकरा। ही सॉ अ टेम्पल, उसने एक मंदिर देखा, एंड टुक शेल्टर, और टुक यानी लिया, शेल्टर यानी आश्रय, आश्रय लिया, देयर वहां, टू स्पेंड द नाइट, रात गुजारने के लिए वहां पर आश्रय लिया, हम इसे है ना आश्रय बोलते हैं। अब देखिए उसके बाद जहां रुकने, रुकते हैं ना उसे आश्रय कहते हैं। और व्हेन ही गॉट अप, जब वह खड़ा हुआ, इन द मॉर्निंग सुबह, सॉरी यहाँ गॉट अप यानी जगा, ऐसा तो गेट अप का गॉट अप जब वो जागा ऐसे सुबह जब वो जागा, सम सोल्जर्स कुछ सैनिक, टू हिम पनाह, मुझे याद है उर्दू में पनाह लिया ऐसे बोलते हैं ना, वो शेल्टर होता है, टू हिम उसके पास, एंड सेड और कहा, हु आर यू तुम कौन हो, वेयर आर यू कमिंग तुम कहाँ से आ रहे हो। तो ये देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का ही दोनों सेंटेंस है, लेकिन दोनों इंट्रोगेटिव में है, क्वेश्चन पूछ रहा है, तो आर के साथ आईएनजी फॉर्म आपको मिल रहा है। हु आर यू ये तो सिंपल है आपका, यहाँ पे कोई, अ, कंटिन्यूअस टेंस ये है आपका। वेयर आर यू कमिंग फ्रॉम तुम कहाँ से आ रहे हो, ऐसे यूज हो रहा है। हु आर यू तुम कहाँ से हो, ये बिल्कुल सिंपल है। दे सर्च, उन्होंने है ना, सर्च्ड खोजा ढूंढा, सागर सेन को, सागर सेन का खोज किया, तलाशी की, एंड फाउंड और पाया, फाइंड का सेन फाउंड, द नेकलेस हार को पाया, गहने को पाया, इन हिज पोजेशन, पोजेशन यानी अधिकार में, उसके अधिकार में यानी उसके पास उसने पाया, तो पोजेशन बोलते हैं, बोलते हैं ना पोजेशन लेने जा रहा हूँ, तो वो अधिकार होता है, जमीन जायदाद वाले जानते होंगे।
सीइंग द नेकलेस, सीइंग यानी देखकर, द नेकलेस हार को देखकर, वन ऑफ द सोल्जर्स सेड, है ना, सैनिकों में से एक, तो वन ऑफ द का यूज करते हैं, वन ऑफ द ब्रदर्स भाइयों में से एक, वन ऑफ द सिस्टर बहनों में से एक, वैसे वन ऑफ द सोल्जर्स सैनिकों में से एक ने कहा, this necklace belongs to the princess, ये हार बिलोंग्स यानी संबंधित है टू द प्रिंसेस, हम इसे ऐसे बोल सकते हैं ये हार राजकुमारी की है, बिलोंग्स है ना संबंधित, ये प्रिंसेस की है, राजकुमारी संबंधित है। इट वाज स्टोलन, ये इसका चोरी हो गया था, स्टोलन यानी चोरी हो गया था, स्टील का stolen. A few days back, कुछ समय पहले इसकी चोरी हो गई थी। This man is a thief, ये आदमी चोर है। The soldiers produced him before the king, ठीक है, उसने क्या किया, प्रोड्यूस का मतलब एक तो उत्पादन करना भी होता है, प्रोडक्शन वाला, और इसका मतलब प्रस्तुत करना। तो सैनिक ने प्रस्तुत किया हिम यानी उसे, बिफोर यानी पहले भी होता है सामने भी होता है, तो राजा के पहले तो होगा नहीं, राजा के सामने प्रस्तुत किया विद द नेकलेस, हार के साथ। द किंग रिकॉग्नाइज्ड, राजा ने पहचान लिया, द नेकलेस हार को, एज ही हैड गिफ्टेड, क्योंकि उसने गिफ्ट किया था। तो देखिए हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, वो दिया था, लिया था, चुका था, चुकी थी, पास्ट। क्योंकि उसने, देखिए अब यहाँ पे एज यानी क्योंकि हो रहा है, मतलब एज यानी जैसे, क्योंकि के रूप में बहुत सारा मतलब होता है। उसने उपहार दिया था इट यानी उसे, टू द प्रिंसेस राजकुमारी को, ऑन हर बर्थडे, बर्थडे यानी जन्मदिन पर। किंग यानी राजा, क्वीन यानी रानी, प्रिंस यानी राजकुमार, राजा राजा रानी की बेटा, और प्रिंसेस यानी उसकी बेटी, ठीक है। When the king asked Sagar Sen, जब राजा ने पूछा सागर सेन से, सागर शेर है सॉरी सागर शेर से, अबाउट द नेकलेस, नेकलेस के बारे में, he told the whole story, उसने कहा, टेल का टोल्ड हो गया, होल स्टोरी पूरी कहानी, तो डब्ल्यू साइड केवल होल पढ़ेंगे, ठीक है, होल यानी होता है पूरा, होल स्टोरी, होल वर्ल्ड पूरी दुनिया, होल फैमिली पूरा परिवार, ऐसे। Till his reaching to the sea shore, till यानी तक, है ना, his reaching to the sea shore यानी कि उसने पूरी कहानी सुनाई कि समुद्र के किनारे तक पहुंचने तक कि क्या क्या हुआ, ऑन द डेड बॉडी मरे हुए, मतलब सॉरी वो शव के साथ, where he had found it and put it in his pocket as the gift of God. Clear हो गया यहाँ तक? वही वही सब चीज बताया गया है कि पूरी कहानी उसने बताई कि भाई उसने लाश के साथ कैसे समुद्र के किनारे तक पहुंचा, उसे गहना कैसे मिला, हार कैसे मिला, और उसने भगवान के, है ना, उपहार के स्वरूप में से अपने जेब में रख लिया, पूरा राजा को बताया। The king was not satisfied with his answer, तो राजा सेटिस्फाइड यानी संतुष्ट नहीं थे, विथ हिज आंसर उसके जवाब से संतुष्ट नहीं थे, कुछ ही बोल रहा है मरे हुए के साथ कैसे ऐसे वैसे, ठीक है। He wanted some solid proof, वो चाहते थे सम सॉलिड प्रूफ यानी कुछ तगड़ा प्रूफ, यानी कोई अच्छा, है ना, सॉलिड का मतलब तगड़ा एकदम कठोर ऐसे होता है ना, प्रूफ यानी होता है कोई सबूत, कोई उन्हें एकदम पक्का सबूत बोल सकते, पक्का सबूत चाहते थे।
टिल देन, तब तक, he ordered to put the accused in jail, उसने आदेश दिया, पुट रखने का, अक्यूज है ना तो अपराधी को, है ना, इन जेल, तो उस अपराधी को जेल में रखने का, कारागार में रखने का आदेश दिया। Then the necklace was shown to the princess, तब नेकलेस को, हार को, वॉज शोन दिखाया गया, शोन, सी का शोन, ठीक है, टू द प्रिंसेस, राजकुमारी को। सी रिकॉग्नाइज्ड, उसने पहचान लिया, द नेकलेस एंड सेड, और उसने नेकलेस को पहचान लिया और कहा, ठीक है, क्या कहा देखिए, I can recognise the thief also, तो मैं क्या कर सकती हूँ, रिकॉग्नाइज, पहचान सकती हूँ, कहने ने सकना, द थीफ ऑल्सो होता है भी, मैं चोर को भी पहचान सकती हूँ। Sagar Sher was brought before the princess, तो सागर शेर को प्रिंसेस के, राजकुमारी के सामने लाया गया, तो ब्रिंग का ब्रॉट हो गया। The princess looked at him, राजकुमारी ने उसे देखा, एंड सेड दैट, और कहा कि he was not the thief, ये चोर नहीं था, बिकॉज क्योंकि द थीफ लुक्ड हॉरिबल, वो चोर डरावना दिखता था, भयानक दिखता था, हॉरिबल भयानक, ये चोर नहीं है। द किंग वॉज पजल्ड, राजा हैरान थे, टू हियर, ये सुनकर, द प्रिंसेस, रानी को सुनकर, सॉरी राजकुमारी को सुनकर हैरान थे। He wanted to do justice, वो न्याय करना चाहते थे। He did not want to punish the innocent, innocent ना निर्दोष, बेगुनाहगार को इनोसेंट कहते हैं, मासूम को भी इनोसेंट कहते हैं। तो वो पनिश यानी होता है दंड देना, सजा देना, है ना, तो वो बेगुनाह को सजा नहीं देना चाहते थे। But the necklace was found in his possession, लेकिन हार उसके अधिकार में पाया गया, उसके पास पाया गया। The king continued to think, राजा सोचना जारी रखा। एट लास्ट, आखिरकार, ही आस्क्ड हिज मैन, उसने अपने आदमी से कहा, आस्क यानी पूछा भी होता है और किसी को कुछ करने के लिए कहने को भी आस्क्ड कहा जाता है। अपने आदमियों से कहा, मैन, बहुत सारे आदमी को मैन कहते हैं, एक आदमी है तो मैन, एम ए एन, एक सिंगुलर, एम ई एन, मेन, बहुत सारे। मैन टू ब्रिंग, लाने के लिए, द डेड बॉडी, शव को, used by the accused to reach the sea shore to his court, है ना, तो, तो जो अपराधी के द्वारा जो उपयोग किया गया था उस शव को लाने के लिए कहा, है ना, कहाँ तक के, समुद्र के किनारे से कोर्ट तक, दरबार तक। द किंग्स मैन, तो राजा के आदमी ने क्या किया, ब्रॉट द डेड बॉडी, उस मरे हुए लाश को ले आया, क्योंकि बता दिया था उसने कहाँ पे है, शव को ले आया था। मरे हुए लाश क्यों बोलता हूँ, लाश तो मरा ही हुआ रहता है। इट वॉज डैमेज्ड, ये क्या था, डैमेज यानी क्या होता है, तहस नहस था। एंड कुड बी रिकॉग्नाइज, और पहचाना जा सकता था, लेकिन क्या था, पहचाना जा सकता था, तो भाई क्षतिग्रस्त था लेकिन पहचाना जा सकता था। When the princess saw the dead body, जब राजकुमारी ने मरे हुए, सॉरी, शव को देखा, सी इमीडिएटली रिकॉग्नाइज, उसने तुरंत पहचान लिया द डेड पर्सन, मरे हुए व्यक्ति को। अब, अब ठीक है ना, मरे हुए व्यक्ति को पहचान लिया। एंड सेड दैट, और कहा कि he was the same thief, ये वही चोर है, हु हैड स्नैच, जिसने छीना था। स्नैच यानी छीनना होता है, लेकिन मैंने आपको बताया ना हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लिया था, दिया था, चुका था, जिसने छीना था। हु यानी कौन भी होता है, जो भी होता है। The necklace from her and ran away with it, और उसके साथ भाग गया था, जिसने उससे नेकलेस छीना था और वहां से भाग गया था, वही चोर है, पहचान लिया। देन द किंग अंडरस्टूड, तब राजा समझ चुका था एवरीथिंग, सब कुछ, एंड एक्सेप्टेड, और स्वीकार किया दैट की सागर शेर वॉज इनोसेंट, सागर शेर बेकसूर था। Sagar Sher got the necklace from the dead body of the thief, कि सागर शेर को चोर से ही क्या मिला था, लाश से ही, चोर के मरे हुए लाश से ही वो हार मिला था। ही थॉट दैट, उसने सोचा कि while running with the necklace, हार के साथ दौड़ने के दौरान, चेस्ड बाय द सोल्जर्स, सैनिकों के पीछा करने के दौरान, the thief must have jumped into the sea, चोर मस्ट हैव जम्प्ड, जरूर कूद गया होगा। किसमें कूद गया होगा? आ, समुद्र में। तो मस्ट हैव जम्प्ड, अब देखिए इनटू द सी, समुद्र में, इनटू यानी में, लेकिन मोशन, समुद्र में ऐसे कूद रहे हैं ना मोशन में, पहले समुद्र के अंदर रहेगा तो इन द सी ऐसे हो जाता। एंड ड्राउन, ड्राउन यानी तो डूब गया था, डूब गया, इन डीप वाटर, गहरे पानी में डूब गया होगा। The necklace came with dead body, और जो हार था उस शव से प्राप्त हुआ। Which Sagar Sen had used to save himself to reach seashore, है ना, सीशोर अशोर, अशोर वही एक ही मतलब है। तो जिससे उसने क्या किया होगा, अपने आप को बचा के समुद्र के किनारे तक पहुंच गया होगा उस शव के साथ, तो उसी में इसे नेकलेस मिला होगा। द किंग फ्रीड सागर शेर, राजा ने सागर शेर को रिहा कर दिया, आजाद कर दिया। Regretting for the trouble cause to him, ठीक है, रिग्रेट करना यानी पछतावा करना है ना, फॉर द ट्रबल परेशानी, कॉज टू हिम, उसके कारण जो उसे परेशानी हुई तो उसने उसका क्या किया, रिग्रेट किया। खेद व्यक्त करना, पछतावा होना, ये दोनों मतलब होता है। He gave him a lot of gift, उसने उसे बहुत सारे उपहार दिए। And sent him to his home town, sent भेजा, S E N D send, first form है सेंट, उसका सेकंड डी की जगह टी आ गया। टू हिज होम टाउन, उसके नगर, होम टाउन में होता है गृह निवास, गृह, बहुत सारी चीज बोल सकते हैं, उसके घर उसे जहां पे वो रहता था उस जगह उसे भेज दिया गया।
तो यहाँ पे आपने देखा कि किस प्रकार से उस मरे हुए लाश, है ना, मरे हुए लाश को ही सबूत के रूप में पेश किया गया और आखिर उसने अगर लाश नहीं मिलती तो फिर वो सागर सेन, सागर शेर है ना, कहीं बोल दिया होगा तो आप समझ जाएंगे, कई बार मिस्टेक हो जाता है बोलते बोलते, थोड़ा सा पता नहीं चलता, कई बार ऐसे बोल देते सागर शेर है ना, सागर शेर, ठीक है। तो आप लोग देखेंगे बहुत सारे यहाँ पे मैंने नए नए वर्ड्स की मीनिंग बताई आपको, टेंसेस के बारे में बताया, हर एक वर्ड की मीनिंग बताया, वर्ब के फॉर्म्स बताया, सही प्रोनाउंसिएशन, सही उच्चारण बताया, उसकी मीनिंग बताई मैंने। तो इस प्रकार से इंग्लिश की बहुत सारी यहाँ पे ग्रामर और मीनिंग वगैरह आपको यहाँ पे जानने को मिला। स्टोरी भी बहुत अच्छी थी। यदि आपको आज की स्टोरी पसंद आई हो, समझाने का तरीका पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। इसका pdf आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, VISHNU A.T.P सर्च करेंगे, ज्वाइन कर लेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। नए हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ऐसे ही आसान तरीके से इंग्लिश सीखने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।